नवस्कार दोस्तों, सागत है आपका अपने चैल में स्ट्रेस्विक लैज पर जहां दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे कोशल रोजगार निगम के करमचारियों की जो ड्यूटी है वो कितने घंटे की होती है अब वहांपर दोस्तों, ज rectum के करमचारी है वो भी चाहते हैं कि उनको भी निवित करमचारी की तरह से हो सकता है कम समय में duty जो है उनको देनी चाहिए उनको भी पके करमचारी की तरह है इतने ही घंटे का काम करवाया जाए इस तरह के वो भी दावे करते हैं तो वहाँ पर प्रेशानी उनको आती है तो दो इसमें कारियल आदेश आप लोग दिखाएंगे और बताएंगे समझाने की कोशिश करेंगे और आप भी अपने जो हवी चार कमेंट बोक्स में जरूर शेयर कीजेगा इस सम्मंद में जो बा OPD बोक में दी जाने वाली सेवाओं का समय बताया गया है आ। बजे से दो बजे तक दी जाएंगी सेवाओं OPD की अत अरु पिटी बलोक में कारेरत सभी अदिकारियों करमचारियों को आदेश दीये जाते हैं कि आप सभी 304 2022 से यानिके आज कितने तारीख है 25 है यानिके एक तारीखी बीच में गई है तो 34 ये है ठीक है तो 34 से उक्त अनुसार OPD बलोक में कार्या करेंगे यदि दो पहर दो बजे भी किसी मरीज की टेस्ट रिपोर्ट आधी मिलने में देरी हो जाती है या कोई मरीज चिकित्सक के समुख अपने चेक अप करवा रहा है यानि के मर करत करमचारी उन मरीजों को दवाई देने के उपरांत ही अपने ड्यूटी से परस्थान करेंगे यानि के जब तक की डॉक्टर के पास मरीज घड़ा है लास्ट मरीज तक आप वहाँ पर अपने ड्यूटी पर रहेंगे जो डिस्पैंसरी वाले करमचारी है आधेसों की द पर लगी है किस परवर्ती की डूटी है उस पर भी डिपेंड करता है लेकिन आप आठ गंटे की डूटी करने से मना नहीं कर सकते क्योंकि एक नोर्मल टाइम है कि कोमन टाइम है ओफिस टाइम है हो सकता है आपकी पहले ही चुटी कर दी जाए किसी संस्थान में हो सकता वो दो बजे तक खुलता है ठीक है लेकिन अगर आपकी duty वहाँ पर 4 बजे तक लगती है एकच्चे क्रमचारी के तोर पर या कोशलोजगार निकम के क्रमचारी के तोर पर अगर आपको एक्स्ट्रा कोई भी काम दिया जाता है आप 4 बजे तक रहेंगे आप अपने 8 गंटे पूरे करेंगे duty के तो आप वहाँ पर मना नहीं कर सकते अब इस order letter में क्या रख्या है ये बता देता हूँ आप लोगों को उपर की जो 8 से 10 लाइन है इसमें तो यही क्या रख्या हिनों ने बही जो भी time है अगर सुबह आने का time 8 बजे है तो आप 8 बजे से थोड़ा पहल नहीं कि 4 बजे से पहले आम तोर पर देखने में आता है सुबह तो लेट आते हैं लेकिन जाने का जो time होता है जल्दी करते हैं और चुटी के time से पहले निकलने के कोशिश करते हैं और यही चीज यही हालात देखने में आता है जब lunch time होता है अगर 2 बजे lunch time होता है तो क्य आपका होना चाहिए और दूसरा किसी अदिकारी को किसी करमचारी को अगर जाना है तो आपका आक्टिविटी रजिस्टर एक तरह से जहांपर जिसको इसमें इंदि में लिख रहें कि हल चल जो रजिस्टर उसमें दरज करें देखिए हर सरकारी ओफिस में एक रजिस्टर होता है जिसमें बाकाईदा लिखा जाता है अगर किसी करमचारी को परसनल काम से जाना है वापर आप लोग अपना duty time डालेंगे मैं इस बज़े इतने टाइम पर मैं जा रहा हूँ या फिर ओफिस आपको बेजता है परसनल के काम से ही सरकारी काम से तो उसमें आपका नाम लिखा जाएगा बाकाईदा आपका काम लिखा जाएगा कितने बज़े यहां से आप जा रहे हो वो सारी चीजे नोट करके जानी है वो आदेश दिये गए हैं अब जो duty की बाम बात कर करमचारी का लुंच टाइम नहीं है वैं पूरों की बात ही कारेले के पत्र करमा कि यहां पर 29-2024 के अनुशार ही अपनी duty करेंगे कौण शेय पत्र के अनुशार इस पत्र के अनुशार चाइम क्या है ओकी रुपिडिका Demokraten अर्ज बजय नहीं का पके पिंवारें भी आपके पास नहीं आजाता है तो यहीं से आप लोग समझ सकते हैं कि जो duty की परवर्ती है duty की जो दोस्तो नेचर है वो आपकी वो depend करती है वही आपके जो काम है hour है जो आपके गंटे हैं उस पर अब यहां पर इनोने special mention कर रख्या है अगर OPD का कोई करमचारी है तो वो 8 से 2 यहां पर काम करेगा regular बगैर lunch time के ठीक है लेकिन यहां पर कोशलोजगार निगम का जो करमचारी है देखिए तथा यहां से अलग कर दिया है नोने यह point करमचारी को जो अन्य करमचारी है हो सकता है regular करमचारी है उन्होंने अपना duty time दे दिया 2 बजे तक ठीक है अब दूसरे करमचारी है उनकी भी duty 2 बजे तक ही होनी चाहिए वह यह जो है वह आपर कोशिच करते होंगे इसी का आपर आवाज उठाते होंगे हमारी duty भी OPD में ह हम भी करमचारी है ठीक है तो हमारी भी 2 बजे तक duty होनी चाहिए लेकिन साथियों आप लोगों को इस बात का एसास होना चाहिए वह अगर संस्थान चाहता है आप 4 बजे तक duty करें संस्थान 4 बजे तक खुलता है 8 गंटे की duty आप से संस्थान मांगेगा तो आपको 8 गंट दोक्टर के पास खड़ा है तो आपको dispensary में उपलब्द रहना है जब तक वो जो मरीज आपके पास आकर दवाई ना ले जाए अब दो बजे जरूरी नहीं है कि वो दो बजे ही आपके पास आएगा हो सकता डाई बजे आ जाए तीन बजे आपके दोक्टर के पास से फ्र यहाँ पर special बोला गया है कि आपको सुबह 8 बजे से 4 बजे यह दोस्तों office time है 8 गंटे की duty का जो की सरल एक normal duty time होता कहीं पर भी 8 गंटे का duty time सामान्य duty time है साथियो जो आप लोग कहते हैं कि भई हमसे ज्यादा duty लिजाते है यह ज्यादा कहकर आप इसका विरोध नहीं कर सक तो यहाँ पर nature पर depend करता है हाँ अगर आपकी duty 8 गंटे से ज्यादा करवाई जाती है तो आप बोल सकते हो वरना संस्थान आपसे 8 गंटे की duty किसी भी रूप में अगर आप जो इस भी पोस्त पर काम करते हो वहाँ पर आपसे duty लेगा ही ले सकता है उसका वो हक बनता है तो वहाँ पर सनिवार को regular करमचारी की छूटी होती है लेकिन कई जगे पर regular करमचारी तो छूटी पर रहते हैं और कोशलोजगार निकम के करमचारी को बुला लिया जाता है ठीक है अब प्रेशानी साथियों यहाँ पर आपको ही होगी क्योंकि आपकी पर डे की हाजरी आकर बेज सकता है वही हमारे यहां तो five day है सब इका कंपल्सरी five day है तो पांच दिन के इसाबचे भी आपको उतनी salary मिलेगी लेकिन संस्थान अगर चाता है कि आप सनिवार को भी आए तो आपको आना पड़ेगा यह कंपल्सरी यहाँ पर है तो आप इसका विरोध नहीं क कर सकते हैं बहुत सारे साथी कमेंट में भी पूछते हैं को सलोजगार निगम की जो अकरमचारी की duty कितने गंटे के होती है देखें office time होता है नै कि कितने गंटे की office time क्या होता है 8 गंटे तो होता ही है या तो सुबह 8 बजे से श्याम 4 बजे तक या फिर सुबह 9 बजे से 5 इस दोरान आप मना नहीं कर सकते आपकी कोई भी ड्यूटी बले ही हो पक्का करमचारी बले ही चला जाए लेकिन आपको वो ड्यूटी देनी पड़ेगी आपका जो ओफर लेटर है उसको कभी ध्यान चे पड़ कर देखना जो आपका बेजा गया था उसमें यहां पर बता गय संस्थान के रूल आपको फोलो करने पड़ेंगे चाहिए उसमें ड्रेस का है टाइम टेबल का है वो आपको मानना पड़ेगा तो आई थिंग कलियर हो गया होगा वह अब आपको कोई प्रेसानी नहीं होगी इन्हों नहीं यह चीज़े वाकि आगे बोलक है वह आपको बजे से स्याम 4 बजे तक या फिर सुबह 9 बजे से 5 बजे तक आपका ड्यूटी टाइम रह सकता है आप इसका विरोध नहीं कर सकते तो साथी हो यह अपडेट आप लोगों के लिए थी जो साथी प्रेसान हो रहे थे जो जिस भाई नहीं बेजा है आई थिंक उसको भी अंदारी से कीजिए ताकि आपकी ड्यूटी लंबी चल सके संस्थान में आपकी एक जगह बंड सके तो दुस्त अगर आप भी चाते हरियाना में एजुकेशन से लेटेड आउट सोर्शिंग के चेक रमचे जोड़ी खबरे से मैं पर पाना तो चैनल को जूर सब्सक्राइ करें वीडियो को लाइक करें दुस्तों साथ शेर करें थेंक यू वेरी मुँच